फ्रेंड्स, मैं हूँ Neelam Garg. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ धनिया पुदीने की स्पाइसी सी चटनी और जो खाने को भी डाइजेस्ट करती है और खाने का टेस्ट को बढ़ा देती है। तो इसको बनाने के लिए यहाँ पर मैंने देख सकते हैं थोड़ा सा मैंने धनिया लिया हुआ है। इसकी इस तरीके की मोटी मोटी डंडियों को मैं अलग निकाल दूँगी और इसमें से जो छोटी छोटी डंडियाँ उसको इसी में रहने दूँगी। और तो यहाँ पर थोड़ी सी इसमें पुदीना की लीव्स को मैं ऐड करूँगी और थोड़ा सा यहाँ पर 10 से 12 मैं यहाँ पर हरी मिर्ची इसमें ऐड करूँगी और थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा इसमें ऐड करूँगी। तो देख सकते हैं धनिया को मैंने साफ़ करने के बाद खूब अच्छे से वॉश कर लिया है। तो इसको मैंने हल्का सा रफली चॉप कर लिया था। तो थोड़ा सा मैंने धनिया इसमें ऐड कर दिया है और थोड़ा सा मैं इसमें पानी ऐड करूँगी और इसको थोड़ा सा हम इसको पीस लेंगे, जिससे कि जार में हमारे थोड़ा सा स्पेस हो जाए। तो बाकी बचे धनिए और पुदीने को भी मैं इसी में ऐड कर दूँगी और एक बारी में सारे धनिए को बारीक पीस लेंगे इसको। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको पीस लिया है धनिया पुदीने को। तो इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, थोड़ी सी इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, धनिया पाउडर ऐड करेंगे और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर इसमें भुना हुआ जीरा ऐड किया है, थोड़ा सा इसमें मैंने हींग ऐड किया है, थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐड की है। तो वन फोर टी स्पून हींग ऐड कर देंगे। तो सभी चीज़ों का फ्लेवर इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है गाइस। फिर से इसको हम पीस लेंगे जिससे कि सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं। और आप देख सकते हैं टमटिंग सी चटनी बनकर हमारी तैयार हो चुकी है। तो इसमें इमली का पल्प ऐड करेंगे। अगर आप इमली का पल्प ऐड नहीं करना चाहते तो इसमें आप नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं, बट इमली के पल्प से भी चटनी बहुत ही ज़्यादा यमी लगती है गाइस। तो यहाँ पर तीन टेबल स्पून मैंने इमली का पल्प इसमें ऐड कर दिया है। एक बार फिर से चर्न कर लेंगे। तो ये देख सकते हैं बहुत बढ़िया से अच्छे से मिक्स हो चुकी है और ये पीस कर भी तैयार हो चुकी है। और आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी अभी थिक है, तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। तो पहले सबसे पहले इसको बाउल में ऐड करेंगे। तो इसको बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और जो जार में हमारी जो चटनी लगी हुई है इसमें ही थोड़ा सा पानी ऐड करते हुए हम इसमें मिक्स कर लेंगे। पानी इसमें थोड़ा सा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं आप रिक्वायरमेंट के हिसाब से, बट चटनी बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं अच्छी लगती है। तो इसमें थोड़ा सा ही पानी ऐड करेंगे। तो जार में इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करते हुए इसमें मिक्स कर लूँगी मैं। तो मिक्स कर देंगे इसको। आप इसको हल्का सा टेस्ट करके भी देख सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग इसमें नमक वगैरह एडजस्ट कर सकते हैं, बट इतना नमक इसके लिए सफिशिएंट है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा यमी बनी हुई है गाइस, बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी बनी हुई है। तो आप इसे सैंडविच के साथ, किसी भी स्नैक्स के साथ, आप इसे खाने में ऐसे भी तो किसी भी चीज़ के साथ इसको आप सर्व कर सकते हैं। ये चटनी बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी और बहुत ही ज़्यादा यमी बनी हुई है गाइस। और समर में इस तरीके की चटनी खाने को डाइजेस्ट भी करती है। तो अगर आपको वीडियो हेल्पफुल रहे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब।